reproduction से हमारा क्या मतलब है? reproduction का मतलब है रिप्रोड्यूस करना, यानी कि फिर से प्रोड्यूस करना। जब एक ऑर्गेनिज्म अपने ही तरह के दूसरे ऑर्गेनिज्म को जन्म देता है तो इस प्रोसेस को हम reproduction कहते हैं। और ये किस पर निर्भर होता है? क्या आपको लगता है हमें रिप्रोड्यूस करने के लिए एक खास बॉडी स्ट्रक्चर की जरूरत है? वास्तव में जी हां, हमें जरूरत है। लेकिन अमीबा जैसे ऑर्गेनिजम्स का क्या? उनके पास reproduction के लिए कोई विशेष ऑर्गन्स नहीं होते हैं। वो कैसे रिप्रोड्यूस और मल्टीप्लाई करते हैं? आंसर काफी आसान है। वो बाइनरी फिशन के मेथड का यूज करते हैं। टर्म बाइनरी बाय शब्द से आता है, जिसका मतलब टू होता है, और फिशन का मतलब डिवाइडिंग होता है। अमीबा का शरीर दो हिस्सों में स्प्लिट होता है और दो नए सेल्स बनाता है। चलिए देखते हैं ये कैसे होता है। अमीबा के न्यूक्लियस में ऑर्गेनिज्म के क्रोमोसोम्स होते हैं। क्रोमोसोम्स में डीएनए रेप्लिकेट होता है और सिमिलर क्रोमोसोम्स का दूसरा सेट बनाते हैं। जैसे ही ये हो जाता है, इनको सेल्स के दो एंड्स पर धकेल दिया जाता है और उसी समय सेल बढ़ता है और एक्सपैंड होता है। अब आपको क्या लगता है कि आगे क्या होगा? सेल की प्लाज्मा मेम्ब्रेन कस जाती है और अंदर की ओर सिकुड़ जाती है। इस प्रोसेस को साइटोकाइनेसिस कहते हैं। जैसे ही ये प्रोसेस पूरा हो जाता है, सेल अलग हो जाता है और दो नए सेल्स बनाता है। इन्हें डॉटर सेल्स कहा जाता है और ये एक दूसरे से आइडेंटिकल होते हैं। इस प्रोसेस में सिर्फ एक सेल reproduction में शामिल था। हम ऐसे reproduction को एसेक्सुअल मोड ऑफ reproduction कहते हैं। आप ऐसे दूसरे और कौन से मेथड्स जानते हैं जिसमें रिप्रोड्यूस करने के लिए सिर्फ एक पेरेंट की जरूरत होती है? बडिंग, बिल्कुल सही। बडिंग ऐसा दूसरा मेथड है जिसमें सिर्फ एक पेरेंट की जरूरत होती है नया ऑर्गेनिज्म बनाने के लिए। एग्जाम्पल के तौर पर हाइड्रा रिप्रोड्यूस करने के लिए बडिंग का यूज करता है। इस asexual reproduction के प्रोसेस में क्या होता है? ये एक हाइड्रा का शरीर है। क्या आप हाइड्रा के शरीर पर एक छोटा सा आउटग्रोथ देख सकते हैं? जी हाँ, ये एक छोटा सा आउटग्रोथ है। ये आउटग्रोथ इस जगह पर लगातार सेल डिवीजन के कारण बना है। हम ऐसी आउटग्रोथ को क्या कहते हैं? हम इसे एक बड कहते हैं। और जैसे जैसे दिन गुजरते हैं, ये बड बाहर की तरफ और बढ़ेगा। ये पेरेंट हाइड्रा से सभी न्यूट्रिशन ले लेता है जिसकी इसे जरूरत होती है बढ़ने और डेवलप होने के लिए। कुछ दिनों के बाद बड एक छोटे से हाइड्रा की तरह दिखने लगेगा, लंबे शरीर और टेंटिकल्स के साथ। क्या होता है, जैसे ही एक नया हाइड्रा बन जाता है, जैसे ही एक बेबी हाइड्रा पूरी तरह से बन जाता है, वो पेरेंट हाइड्रा से अलग हो जाता है और उसका एक इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस होता है। इस प्रोसेस को बडिंग कहते हैं, जहां ऑर्गेनिजम्स पेरेंट बॉडी पर एक बड से एक नए ऑर्गेनिज्म में विकसित होता है। खैर, ऑर्गेनिज्म पेरेंट बॉडी से अलग नहीं हो सकता है जब तक वो पूरी तरह से बन नहीं जाता और वो पेरेंट पर न्यूट्रिशन के लिए निर्भर रहता है। अगर किसी भी केस में बड पूरी तरह से बनने से पहले पेरेंट से अलग हो जाता है तो ऑर्गेनिज्म सर्वाइव नहीं कर पाएगा। खैर, asexual reproduction में कुछ ऐसे भी मेथड्स हैं जहां ऑर्गेनिजम्स को पेरेंट के संपर्क में होने की जरूरत नहीं होती है। क्या आप इनके बारे में और जानना चाहते हैं?
इनके बारे में और जानने के लिए आपको हमारा अगला वीडियो देखना पड़ेगा।